नमस्कार साथियों, UpscMaster में आप सभी का स्वागत है। गिरते पड़ते इस जीवन से मुक्त हो गया, ठीक उसी तरह जिस तरह तमाम जिंदगी गिरते पड़ते चलता रहा था। ये शब्द कहे हैं लेनपूल ने हुमायूं के बारे में, जिसकी चर्चा हम इस लेक्चर में करने वाले हैं। भारत में मुगल वंश के संस्थापक ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर की तीन पत्नियां थीं। पहली पत्नी थी माहम अनगा, जिन्हें हम माहम सुल्ताना के नाम से भी जानते हैं। इनका एक पुत्र हुआ, उसका नाम था हुमायूं। दूसरी थी गुलरुख बेगम, जिनके दो पुत्र हुए, कामरान और अस्करी। और तीसरी थी दिलदार बेगम, जिससे भी बाबर को एक पुत्र हिंदाल और एक पुत्री गुलबदन बेगम की प्राप्ति हुई। चूँकि इन सभी में सबसे बड़ा पुत्र हुमायूं था, तो हुमायूं को ही बाबर ने अपना उत्तराधिकारी चुना और हुमायूं का शाब्दिक अर्थ होता है भाग्यशाली। हुमायूं का जन्म 6 मार्च 1508 ईस्वी में काबुल में हुआ था। आरंभिक कठिनाइयों के चलते बाबर हुमायूं की शिक्षा दीक्षा के लिए उचित प्रबंधन नहीं कर पाया, परंतु अवसर मिलते ही उसने हुमायूं के लिए नूरुल्लाह खां को नियुक्त किया और इन्हीं के बदौलत हुमायूं हिंदी, फारसी, अरबी, ज्योतिष इत्यादि का ज्ञाता हो गया। जैसे ही हुमायूं वयस्क हुआ तो बाबर ने उसे हिसार फिरोजा की जागीर प्रदान की। पानीपत और खानवा के युद्ध में हुमायूं ने बाबर का बढ़िया साथ दिया और बढ़िया प्रदर्शन किया युद्ध में। इसी से प्रसन्न होकर बाबर ने इसे संभल और बदख्शां की जागीर प्रदान कर दी। बाबर की मृत्यु के पश्चात वजीर निजामुद्दीन खलीफा ये चाहता था कि गुलबदन बेगम का पति मेहंदी ख्वाजा मुगल बादशाह बने, परंतु अन्य मिर्जाओं के सहयोग से 30 दिसंबर 1530 ईस्वी में हुमायूं मुगल बादशाह बना। हुमायूं को कांटों भरा ताज मिला था। सिंहासन पर बैठते ही इसे अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। चूंकि बाबर युद्ध में व्यस्त रहा था, इसलिए आर्थिक व प्रशासनिक व्यवस्थाओं को संगठित नहीं कर पाया था। सबसे पहली समस्या हुमायूं के सामने यही थी। दूसरे, बाबर ने भारत विजय के उपलक्ष्य में राजकोष खाली कर दिया था। उसने काबुल में चांदी के सिक्के बंटवाए थे, कलंदर कहलाया था और ये वही नाम था जिसे सुनकर वो फूला नहीं समाता था। पूरा राजकोष खाली था। ये हुमायूं के सामने प्रमुख समस्या थी, क्योंकि राजकोष राज्य की रीढ़ की हड्डी होता है। मुगलों के सभी संबंधी भी हुमायूं से प्रसन्न नहीं थे। हम देखते हैं कि इसके भाई जो थे वो स्वयं हुमायूं के लिए संकट पैदा कर रहे थे। कामरान महत्वाकांक्षी था, वो यही चाहता था कि वही बादशाह बने। अस्करी कपटी था और इसका भाई हिंदाल ढुलमुल प्रवृत्ति का था।
अफगानियों ने पानीपत के युद्ध में अपनी सत्ता खोई थी, पर वो अपनी सत्ता पाने के स्वप्न को भुला नहीं पा रहे थे और जस तस सत्ता प्राप्त करना चाहते थे। इसी संदर्भ में महमूद लोदी और शेरशाह सूरी के नेतृत्व में पुनः संगठित हो रहे थे और इन्होंने तुर्की तोपची रूमी खां के नेतृत्व में एक तोपखाने को भी बना लिया था। हुमायूं की व्यक्तिगत कमियां भी इसके लिए कठिनाइयां उत्पन्न कर रही थी। यह निरंतर अफीम का सेवन करता था, अधिकांश समय जश्न में बिताता था, प्रशासनिक व्यवस्था की तरफ कोई ध्यान नहीं देता था, सैन्य पुनर्गठन की तरफ कोई ध्यान नहीं देता था। लेनपुल उल्लेख करता है कि हुमायूं की अविवेकपूर्ण व्यग्रता ही उसके पतन का कारण सिद्ध हुई। इसके अलावा बाबर ने अपने पुत्र हुमायूं से एक वचन लिया था और वचन था कि भाई कितना भी खराब क्यों ना हो, हमेशा उसका साथ देना। ये वचन भी हुमायूं के लिए संकट पैदा कर रहा था। इसी वचन के चलते हुमायूं ने कामरान, अस्करी और हिंदाल को सल्तनत के कुछ हिस्से प्रदान कर दिए थे। जहां ये स्वयं दिल्ली और आगरा पर एज ए बादशाह काबिज था, इसने कामरान को काबुल और कांधार दे दिया था, अस्करी को संभल दे दिया था और हिंदाल को अलवर दे दिया था। जैसे ही हुमायूं बादशाह बना तो इसने जो है अनेक विजय अभियान किए, जिनकी चर्चा हम इससे अगले लेक्चर में करने वाले हैं। उम्मीद है कि लेक्चर आपको रोचक लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, महाशक्ति भारत।